नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों group D C N zero one oblique दो हज़ार उन्नीस आर आर सी जबलपुर, जो वेस्ट सेंट्रल रेलवे या फिर RRB Bhopal का यहाँ पर पीईटी के बाद में डीवी का रिजल्ट आ चुका है। तो डीवी की पूरी लिस्ट जारी की गई है। साथ ही साथ ये भी बताने वाला हूँ क्या Cut Off गई है। Cut Off इन्होंने ऑफिशियल जारी नहीं की है। स्टूडेंट के कमेंट के अकॉर्डिंग बताने वाला हूँ, जो स्टूडेंट ने बताया कि इनका इतने नंबर पर हो गया और उनका कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका उस विशेष कैटेगरी में उस नंबर पर नहीं हुआ है। तो उस अंतर के अनुसार यहाँ पर मैं Cut Off का भी आपको बताने वाला हूँ। क्या तीन गुणा से एक गुणा की Cut Off गई है डब्ल्यू सी आर जबलपुर जोन वाले कैंडिडेट की। तो सबसे पहले तो आप देख सकते हो इन्होंने बताया है किस टाइप से इन्होंने लिस्ट जारी की है। तो ये जो रिजल्ट इन्होंने चार फरवरी को ही तैयार कर दिया, लेकिन अभी वेबसाइट पर अपडेट किया गया है। इन्होंने बताया कि आपका जो पीईटी हुआ था वो 16 जनवरी 2023 से 21 जनवरी 2023 तक आयोजित हुआ था। उसमें आपके प्रदर्शन के अकॉर्डिंग साथ ही साथ जो सीबीटी एग्जाम के ही यहाँ पर मार्क्स हैं और यहाँ पर यदि आप क्वालिफाई किए हैं, अच्छे मार्क्स थे, कितने अच्छे थे वो बाद में बताऊँगा लास्ट में। सबसे पहले ये जान लीजिए, यहाँ पर जो सूचीबद्ध रोल नंबर है उनके उम्मीदवार है वो प्रोविजनली शॉर्टलिस्ट किए गए हैं। डीवी और मेडिकल के बाद ही आपका फाइनल हो पाएगा। तो देख सकते हो टोटल उम्मीदवार, तो कुल यहाँ पर तीन हज़ार नौ सौ सैंतीस अभ्यर्थी पास किए गए। देखते हैं टोटल कितनी वैकेंसी थी। तो ये डब्ल्यू सी आर की वैकेंसी है वेस्ट सेंट्रल रेलवे की जबलपुर की। तो यहाँ पर देख सकते हो टोटल जो कैंडिडेट है वैकेंसी चार हज़ार उन्नीस कैंडिडेट जो U R S C S T O B C E W S वाले हैं, बाकी एक्स सर्विसमैन सी सी ए वाले और पी डब्ल्यू बी डी वाले कैंडिडेट यहाँ पर अलग हैं। तो यहाँ पर चार हज़ार उन्नीस से भी कम अभ्यर्थी हैं वो डीवी के लिए बुलाए गए हैं। आपका डीवी कब होगा? तो डीवी हो जाएगा चौदह फरवरी दो हज़ार तेईस से चार मार्च दो हज़ार तेईस तक। कहाँ पर होगा? रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ कार्यालय पश्चिमी मध्य रेलवे जबलपुर में ये आयोजित होने वाला है। जो कैंडिडेट किसी कारणवश हैं अनुपस्थित रहते हैं तो अनुपस्थित के कारण सहित वो अंतिम तिथि 6 मार्च 2023 को डीवी दे सकते हैं। इसके उपरांत भी अनुपस्थित होने की स्थिति में ये समझा जाएगा कि उनका कैंडिडेचर है, उम्मीदवारी है, वो निरस्त मानी जाएगी। और दस्तावेज हैं ये लास्ट में देखते हैं। अब जान लेते हैं Cut Off. देखिए दोस्तों, ऑफिशियल Cut Off जारी नहीं की गई है, स्टूडेंट के कमेंट के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। ये फिलहाल आप देख सकते हो भोपाल की वो Cut Off है जिसमें तीन गुणा अभ्यर्थी पास किए गए थे पीईटी के लिए। Cut Off परसेंटाइल स्कोर है, तीन गुणा अभ्यर्थी पीईटी के लिए जो पास किए गए थे ये उनकी Cut Off है। अब देखते हैं तीन गुणा के बाद एक गुणा में क्या Cut Off गई है स्टूडेंट ने जैसा कि कमेंट किया। आगे बढ़े उससे पहले आपको बता दूं, न्यू कैंडिडेट जो मॉक टेस्ट नहीं लगा रहे हैं, आने वाले किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो आपको डेली एक मॉक टेस्ट लगाकर अपनी तैयारी को परखना है, क्या क्या आप गलतियां कर रहे हो, समय रहते उसको सुधार लेंगे तो आप मेरिट हासिल कर सकते हो। जब आपके अंदर कोई भी कमी नहीं रहेगी तो एग्जाम क्रैक करना कितना ईजी कॉन्फिडेंस के साथ हो जाता है। टाइम मैनेजमेंट बेहतर करने के लिए मॉक टेस्ट लगेगा। न्यू कैंडिडेट टेस्ट बुक पर सेल चल रही है, टीटीजी के कूपन कोड यूज़ करके मॉक टेस्ट दे सकते हो। टेस्ट बुक में मॉक टेस्ट देने का फायदा क्या है, एक तो एग्जाम ओरिएंटेड पैटर्न है, साथ ही एक बार पास लो जो चाहे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट दो। 640 प्लस एग्जाम्स के मॉक टेस्ट एक ही पास में अवेलेबल है, चाहे आप सेंट्रल एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, एसएससी, रेलवे, अदर जितने भी सेंट्रल डिपार्टमेंट के एग्जाम है, या फिर आपके अदर कोई पुलिस डिपार्टमेंट है, स्टेट पुलिस वगैरह, उन सभी की स्टेट और सेंट्रल की छः सौ चालीस एग्जाम के मॉक टेस्ट एक ही पास में एग्जाम पैटर्न और डैशबोर्ड पर आधारित रहते हैं। तो न्यू कैंडिडेट जरूर यहाँ पर एनरोल कर सकते हो, टीटीजी के कूपन कोड के साथ में मॉक टेस्ट सीरीज जोड़ सकते हो, फ्लैश सेल के तहत लाभ उठा लीजिएगा। देखिए दोस्तों, ओबीसी की बात करूं यहाँ पर मैं, तो ओबीसी की Cut Off पहले गई थी अट्ठावन पॉइंट तिरपन मार्क्स गई थी, सभी को पता है। अभी फिलहाल Cut Off स्टूडेंट ने कमेंट किया कि पैंसठ पॉइंट पंचानवे वाले का तो नहीं हुआ और छियासठ पॉइंट सोलह वाला का हो गया। इसका मतलब क्या है, Cut Off किनके मध्य गई है, पैंसठ पॉइंट पंचानवे से छियासठ पॉइंट सोलह, और लगभग Cut Off यहाँ पर निकल के आ रही है छियासठ पॉइंट बारह मार्क्स के आसपास है, वो Cut Off गई है ओबीसी की। ये फिक्स Cut Off नहीं है, स्टूडेंट के कमेंट के अकॉर्डिंग है, तो एज ए आइडिया के रूप में मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि उन्होंने ऑफिशियल Cut Off जारी नहीं की है, तो ये मत कमेंट कर देना कि उनके मार्क्स हैं वो छियासठ पॉइंट बारह थे, नहीं हुआ। तो हो सकता है इनके मध्य Cut Off आप ओबीसी की मान के चलो छियासठ पॉइंट पंचानवे से छियासठ पॉइंट सोलह के मध्य जिनके मार्क्स थे उनका सिलेक्शन स्टूडेंट ने कमेंट किया हुआ है। तो आप कहेंगे ओबीसी में कितनी बड़ी है, तो यहाँ से आप ओबीसी में गैप निकालेंगे तो ओबीसी की Cut Off बढ़ी है प्लस सात पॉइंट पाँच के आसपास, सात पॉइंट पचपन के आसपास ओबीसी की Cut Off बढ़ी है, प्लस सात पॉइंट पाँच, साढ़े सात मार्क्स ओबीसी की। बात करूँ यहाँ पर मैं अदर कैटेगरी में अनरिजर्व की, और अनरिजर्व में जो पहले Cut Off गई थी वो आपकी थी पैंसठ मार्क्स थी, पैंसठ पॉइंट सत्तासी गई। अभी Cut Off लगभग स्टूडेंट के कमेंट के अकॉर्डिंग निकल के आ रही है कि सात मार्क्स, सॉरी छः मार्क्स बढ़े हैं। एक स्टूडेंट ने कमेंट किया कि उनके इकहत्तर पॉइंट दस मार्क्स थे, इसमें यूआर में नहीं हुआ, तो लगभग कुछ स्टूडेंट बता रहे हैं कि उनके इकहत्तर पॉइंट समथिंग थे हुआ है, तो आप कहेंगे इकहत्तर से बहत्तर के मध्य Cut Off गई है अनरिजर्व कैटेगरी की लगभग सात मार्क्स इंक्रीज, सात बार बार बोल रहा हूँ, छः मार्क्स इंक्रीज, ठीक है। तो छः मार्क्स सात तो आपके ओबीसी के बढ़े हैं, साढ़े सात, छः मार्क्स यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी के बढ़े हैं, लगभग इकहत्तर पॉइंट पाँच के आसपास, इकहत्तर पॉइंट छः सात इस प्रकार Cut Off गई होगी अनरिजर्व की इकहत्तर से बहत्तर के मध्य, और ओबीसी की हो गई आपके लगभग छियासठ पॉइंट समथिंग गई है, सात पॉइंट पाँच मार्क्स बढ़े हैं। बात करूँ यहाँ पर मैं एसटी कैटेगरी की, तो एसटी में स्टूडेंट ने कमेंट किया, एसटी की बात करें तो कि बावन पॉइंट सत्तानवे का नहीं हुआ और तिरपन पॉइंट चौवालीस का हो गया, तो बावन पॉइंट सत्तानवे से यानी लगभग सॉरी बावन, तो तिरपन से तिरपन पॉइंट चौवालीस के मध्य गई है आपके ST category cut off, लगभग तिरपन पॉइंट चार आपके मान चलेंगे एसटी की, तो कितनी बड़ी है, आठ पॉइंट दो के आसपास मार्क्स Cut Off बढ़ी है। आठ मार्क्स यहाँ पर एसटी की बढ़ी है, यूआर की छः मार्क्स बढ़ी है, ओबीसी की साढ़े सात मार्क्स बढ़ी है और एससी की Cut Off भी लगभग यहाँ पर बात करें तो वो सात मार्क्स के आसपास बढ़ी है। एससी की Cut Off भी सात मार्क्स के आसपास बढ़ी है, जो पहले उनचास पॉइंट तीन तीन थी आपके एससी की Cut Off, अभी जो स्टूडेंट ने कमेंट करके सात मार्क्स के आसपास लगभग छप्पन पॉइंट समथिंग है वो एससी की हो जाएगी। और ईडब्ल्यूएस का अभी तक थोड़ा क्लियर नहीं हुआ है। एक कैंडिडेट ने बताया कि उनका अड़तालीस पॉइंट तेरह पे हो गया, तो इसके अकॉर्डिंग बात करें, काफ़ी कैंडिडेट ने बता रहे कि उनका पचास के आसपास नहीं हो रहा है, तो अड़तालीस पचास के आसपास यहाँ पर Cut Off है। ईडब्ल्यूएस की लगभग आठ से नौ मार्क्स बढ़ी है। अभी क्लियर यहाँ पर थोड़ा ईडब्ल्यूएस वाले कमेंट सेक्शन में बताना किनका किनका कहाँ तक हुआ है, उसके अकॉर्डिंग मैं कमेंट सेक्शन में और उसको जब पता चल जाएगा तो ईडब्ल्यूएस की भी अपडेट करके डाल दूंगा। अभी तक अपडेट के according EWS cut off आठ से नौ मार्क्स बढ़ी हुई मिल रही है। पहले जो चालीस थी अभी अड़तालीस से उनचास के आसपास आइडिया लग रहा है। तो ये आपके सामने Cut Off है। अनरिजर्व की छः मार्क्स बढ़ी है, सात मार्क्स आपकी एससी की बढ़ी है, एसटी की आठ मार्क्स बढ़ी है, ओबीसी की साढ़े सात मार्क्स बढ़ी है, ईडब्ल्यूएस की आठ मार्क्स बढ़ी है। बाकी आप कमेंट सेक्शन में बताना आपके कितने मार्क्स थे जो स्पेशल भोपाल वाले, जबलपुर जोन वाले कैंडिडेट, और कितने सिलेक्शन हुआ है आपके जो ध्यान में हो, आपके मार्क्स थे आपका हुआ या फिर नहीं हुआ है। जिनका हो गया बहुत बहुत बधाई हो, जिनका नहीं भी हुआ है बिना टेंशन लिए नेक्स्ट एग्जाम की तैयारी करो। इस एनर्जी को और कहीं यूटिलाइज़ करो ताकि इस प्रकार बहुत कम मार्क्स से आपका नेक्स्ट एग्जाम में सिलेक्शन ना रुके। तो जितनी अच्छी तैयारी करेंगे, अच्छी तैयारी में आपको क्या करना है, अपनी कमियों को ढूंढना है, एग्ज़ाम से पहले बहुत सारे मॉक टेस्ट देना है, कॉन्फिडेंस को बढ़ाना है ताकि एग्ज़ाम का प्रेशर आप पर ना पड़े, ईजिली तैयारी कर सकें। और जबलपुर जोन वाले कैंडिडेट जिनका डीवी है वो चौदह फरवरी से चार मार्च के मध्य होने वाला है। एक ब्लॉक डेट भी है छः मार्च को, और डॉक्यूमेंट तो वही लेके जाना है जो पहले भी बता चुका हूँ। एक तो छः पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो आपको चाहिएगा और जितने भी डॉक्यूमेंट है उनकी दो दो फ़ोटो को भी आपको चाहिएगा। ये सारी डॉक्यूमेंट की डिटेल आपको वेबसाइट जो केंद्रीयकृत रोज रोजगार सूचना रेलवे भर्ती बोर्ड भोपाल एवं पश्चिम मध्य रेलवे जबलपुर की वेबसाइट पर उपलब्ध अट्ठारह में उल्लेखित सारे दस्तावेज हैं। पहले भी वीडियो में बता चुका हूं, आपने देखा हो तो पता चल गया। बाकी कॉल लेटर वगैरह इसका कब आएगा, तीन से चार दिन वहाँ पर रुकने की भी आपको व्यवस्था करनी होगी, क्योंकि डीवी के जस्ट बाद आपका मेडिकल भी होता है। और कोई भी आपको डाउट है कमेंट सेक्शन में बताना। मिलते हैं ना वीडियो के साथ, बाय बाय।